जय हिंद साथियों, मेरा नाम है अरुण कुमार और आप देखना शुरू कर चुके हैं t2classes। आज हम वीडियो में बात करेंगे भारत के झरनों के बारे में। भारत के झरनों से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लास्ट upsssc के एग्जाम में भी पूछा गया। भारत के झरनों से जो क्वेश्चन आते हैं वो आते हैं, झरने का नाम दे दिया जाता है और स्टेट का नाम दिया जाता है, किस राज्य में लोकेटेड है, या झरने के नाम के साथ नदी का नाम दिया जाता है और मैच द फॉलोइंग में क्वेश्चन आते हैं। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे राजस्थान से। राजस्थान में जैसा आपको पता होगा, अगर मैंने आपको मेरे साथ आप मेरे चैनल पे बने हुए हैं तो मैंने भारत की नदियां आपको कई बार पढ़ाई हैं, उन नदियों के बारे में आपको पता ही होगा, फिर भी मैं इस वीडियो में रिवाइज़ करूंगा। तो राजस्थान में बहती है मध्य प्रदेश से ओरिजिनेट होने वाली यमुना की सहायक नदी चंबल नदी, और चंबल नदी पर ही लोकेटेड है चुलिया झरना। तो चुलिया झरना आप चंबल से चुल, चा से चंबल, चा से चुलिया, ऐसे भी याद कर सकते हैं। चंबल नदी पर लोकेटेड है चुलिया झरना, राजस्थान में है। दूसरा झरनों की बात हम करेंगे तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश, ये मध्य प्रदेश है और मध्य प्रदेश में बहती है नर्मदा नदी, जो कि भ्रंश घाटी में बहती है, अरब सागर में आके गिर जाती है। अमरकंटक पर्वत से ओरिजिनेट होती है नर्मदा नदी। नर्मदा नदी पर जो इंपॉर्टेंट झरने हैं उसमें सबसे पहला है धुआंधार झरना। इसके नाम से ही पता चल रहा है, जब नर्मदा नदी ऊंची ऊंचाई से गिरती है मार्बल में, यानी संगमरमर की चट्टानों में जब वो बहुत तेज़ी के साथ नीचे गिरती है तो वहाँ एक सफ़ेद रंग का धुआं सा दिखाई देता है, इसी कारण इसका नाम धुआंधार झरना है। किस नदी पर लोकेटेड है? नर्मदा नदी पर लोकेटेड है। इसके अलावा नर्मदा नदी पर दो और इम्पोर्टेंट झरने हैं मध्य प्रदेश में ही, एक है पुनासा झरना और दूसरा है कपिल धारा झरना। याद रखिएगा नर्मदा नदी के साथ कौन कौन से झरने मैं आपको बता रहा हूँ। कपिल धारा झरना नर्मदा नदी मध्य प्रदेश, धुआंधार झरना नर्मदा नदी मध्य प्रदेश, पुनासा झरना नर्मदा नदी मध्य प्रदेश। अब जैसा मैंने आपको बताया चंबल नदी ओरिजिनेट होती है मध्य प्रदेश के मालवा पठार से, तो मध्य प्रदेश में चंबल नदी पर एक झरना है, इसका नाम है चचई झरना। राजस्थान में मध-, राजस्थान में चंबल नदी पर जो झरना था उसका नाम था चुलिया झरना, और चंबल नदी पर मध्य प्रदेश में जो झरना है उसका नाम है चचई झरना, चचई झरना। दोनों ही चासे हैं, चुलिया और चचई। अब हम आएंगे देखिए महाराष्ट्र के अंदर, ये महाराष्ट्र है और महाराष्ट्र में अगर आप कभी गए हैं खंडाला लोनावाला, पुणे के पास दो जगह हैं खंडाला और लोनावाला। आती के खंडाला जो गाना है उसी के पास में लोकेटेड है लोनावाला, और लोनावाला में एक इम्पोर्टेंट झरना है कुने झरना। तो आपको याद रखना है महाराष्ट्र में पुणे, पुणे डिस्ट्रिक्ट के अंदर लोनावाला में लोकेटेड है कुने झरना। अब हम चलते हैं गोवा में। गोवा में बहती है मांडवी नदी और इस मांडवी नदी पर लोकेटेड है doodhsagar झरना। बहुत बार आपने इसकी पिक्चर्स देखी होंगी, अक्सर टूरिस्ट घूमने भी जाते हैं। नाम है doodhsagar झरना, नदी का नाम है मांडवी, स्टेट का नाम है गोवा। अब हम चलते हैं कर्नाटक में। कर्नाटक में आपको याद रखना है कुंचिकल झरना, ये भारत का सबसे ऊंचा झरना है, बराही नदी पर है। कौन सा झरना? kunchikal झरना।
भारत का सबसे ऊंचा झरना है, कर्नाटक में है, बराही नदी पर है। नदी का नाम याद रखिएगा, बराही नदी सबसे ऊंचा कुंचिकल कर्नाटक में है। दूसरा आपको याद रखना है बरकाना झरना कर्नाटक में लोकेटेड है, सीता नदी के ऊपर है। जोग जलप्रपात बहुत इंपॉर्टेंट है, भारत का सबसे चौड़ा झरना है ये चौड़ाई के रूप से, क्योंकि इसकी चार शाखाएं हैं, चार शाखाएं हैं, इस कारण ये चौड़ा हो जाता है। इसका नाम है जोग जल जलप्रपात, गरसोप्पा जल जल गरसोप्पा जलप्रपात या गरसोप्पा झरना, गरसोप्पा वाटरफॉल और महात्मा गांधी वाटरफॉल भी इसी का नाम है। तो ये तीन नाम है इसके, जोग जलप्रपात, महात्मा गांधी जलप्रपात और गरसोप्पा जलप्रपात। ये भारत का सबसे चौड़ा झरना है, कर्नाटक के अंदर शरावती नदी पर लोकेटेड है। क्या नाम है? जोग जलप्रपात। नदी का नाम शरावती नदी, स्टेट है कर्नाटक। इसके अलावा आपको कर्नाटक में बेती नदी पर याद रखना है मगोड़ झरना। कौन सा झरना याद रखना है कर्नाटक में? मगोड़ झरना। नदी का नाम है बेती नदी। हैब्बे झरना याद रखना है और गोकक झरना याद रखना है। गोकक झरना जो है वो कृष्णा की सहायक नदी है। घाट प्रभा, माल प्रभा, दो नदियां मैंने आपको कृष्णा नदी की सहायक नदियां बनाई बताई थी। उसमें से जो घाट प्रभा है, घाट प्रभा नदी पर लोकेटेड है गोकक झरना। तो देखिए कर्नाटक में बहुत सारे झरने हैं, क्योंकि कर्नाटक जो है वो पठारी क्षेत्र में आता है। ये पूरे का पूरा पठार है, तो पठारी क्षेत्र में झरने अक्सर ज़्यादा बनते हैं क्योंकि चट्टानें सख्त होती हैं, कड़ी होती हैं। तो कर्नाटक में जो आपको झरने याद रखने हैं, मैं फिर से रिवाइज कराऊंगा। कुंचिकल झरना जो भारत का सबसे ऊंचा झरना है, बराही नदी पर है। बरकाना झरना सीता नदी पर है। जोग जलप्रपात, गरसोप्पा जग जलप्रपात या महात्मा गांधी जलप्रपात, तीनों एक ही के नाम है, वो शरावती नदी पर है कर्नाटक में। मगोड़ जलप्रपात, मगोड़ झरना बेती नदी पर है कर्नाटक में। और गोकक झरना कृष्णा की सहायक नदी घटप्रभा नदी पर है, घाटप्रभा नदी पर है कर्नाटक में। जोग जलप्रपात सबसे चौड़ा जलप्रपात है और कुंचिकल जलप्रपात भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। आई होप आपको बात समझ में आई होगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे, इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं, आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, आप दिख रहा होगा। यह है केरल राज्य। केरल राज्य में दो झरने आपको याद रखने हैं, मीन मुट्टी झरना और सूची पारा झरना। जो मीन मुट्टी झरना है वो वायनाड डिस्ट्रिक्ट के अंदर लोकेटेड है। केरल में आपको कौन कौन से झरने याद रखने हैं? मीन मुट्टी झरना और सूचीपारा झरना याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट हैं। अब हम चलते हैं तमिलनाडु में। यहाँ पर बहती है कावेरी नदी। तो कावेरी नदी जो ओरिजिनेट होती है वो कावेरी ताल से ओरिजिनेट होती है, वेस्टर्न घाट के सह्याद्री माउंटेन से, कर्नाटक से, और बहती हुई आती है तमिलनाडु में और बंगाल की खाड़ी में आके गिर जाती है। तो तमिलनाडु तमिलनाडु और कर्नाटक की सीमा पर मैसूर डिस्ट्रिक्ट में सीमा पर बिल्कुल बॉर्डर पे लोकेटेड है शिव समुद्रम झरना। ये कावेरी नदी पर है शिव समुद्रम झरना, बहुत बार पूछा जाता है। जैसे मैंने आपको बताया भारत का सबसे ऊंचा झरना जो है वो कुंचिकल झरना है बराही नदी पर, और भारत का सबसे बड़ा झरना, बड़ा का मतलब होता है वाटर वॉल्यूम के हिसाब से, किस झरने में कितना पानी है। तो शिव समुद्रम झरना जो है वो भारत का सबसे बड़ा झरना है पानी की मात्रा के हिसाब से। तमिलनाडु और कर्नाटक के बॉर्डर पर स्थित है, दोनों ही राज्यों में ये पड़ता है। नदी का नाम कावेरी याद रखिएगा। इसके अलावा आपको तमिलनाडु में तीन झरने और याद रखने हैं, थलैयार झरना, मंजालार झरना, वट्टापराई झरना। वट्टापराई झरना जो है वो परियार नदी पर है। पेरियार नदी कुछ यहाँ बहती है इस लोकेशन में, पेरियार नदी। इसके अलावा होंगे होंगेंकल झरना जो है वो कावेरी नदी पर है और होंगनेकल झरना जो कि कावेरी नदी यहाँ पर बहती है, तो होंगनेकल झरना जो कावेरी नदी पर है उसे दक्षिण भारत का नियाग्रा फॉल कहा जाता है। होंगनेकल झरने को दक्षिण भारत का नियाग्रा फॉल कहा जाता है। आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि नियाग्रा फॉल जो झरना है वो कौन से देश में लोकेटेड है। दक्षिण भारत का नियाग्रा फॉल कहा जाता है होंगनेकल झरने को, भारत का नियाग्रा फॉल नहीं कहा जाता है। भारत का नियाग्रा फॉल जो है वो दूसरा झरना है जो मैं वीडियो में आपको आगे बताऊंगा। ये जो स्टेट आपको दिखाई दे रहा है यह है आंध्र प्रदेश, और आंध्र प्रदेश में लोकेटेड है पेंचाला कोना झरना। पेंचाला कोरा झरना आपको याद रखना है, आंध्र प्रदेश में है, इतना ही याद रखना है। स्टेट का नाम आंध्र प्रदेश, झरने का नाम पेंचाला कोना झरना। हम थोड़ा सा ऊपर की तरफ चलते हैं भारत के उत्तरी पूर्वी राज्यों में, तो देखिए यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है उड़ीसा, और उड़ीसा में जो झरना है उसका पहले झरने का नाम है बरेही पानी झरना। बरेही पानी झरना भारत का दूसरा सबसे ऊंचा झरना है। क्या नाम है इसका? बरेही पानी इंपॉर्टेंट है। कौन सी नदी पर है? तो बुध बुधवलंग नदी के ऊपर है ये, बुधवलंग नदी के ऊपर है बरेही पानी झरना। बा से बरेही, बा से बुधवलंग, दूसरा सबसे ऊंचा झरना। दूसरे की बात करें तो वह है खंडाधार झरना जो कोरा नाला नदी पर है उड़ीसा के अंदर। तीसरा है दुदुमा झरना जो मूचकुंद नदी पर है उड़ीसा के अंदर। और चौथा झरना आपको एक और याद रखना है यहाँ पे, जोराड़ा झरना। तो उड़ीसा के अंदर मैंने आपको चार झरने बताए हैं। बरेही पानी झरना जो बुधवलंग नदी पर है उड़ीसा में, खंडाधार झरना जो कोरनाला नदी पर है उड़ीसा में, दुदुमा झरना जो मुंचुकुंद नदी पर है उड़ीसा में, और जोराड़ा झरना भी उड़ीसा में लोकेटेड है। देखिए यहाँ पे हमारा उत्तरी पूर्वी राज्य है मिजोरम, और मिजोरम के अंदर केवल आपको एक ही झरना याद रखना है, उसका नाम है वानतावांग झरना। क्या नाम है इसका? वानतावांग झरना, जो कि लोकेटेड है लू नदी पर। कौन सी नदी पर लोकेटेड है? लू नदी पर वानतावांग झरना। एक ही झरना याद रखना है आपको मिजोरम के अंदर, वानतावांग झरना। ये राज्य है हमारा मेघालय, और मेघालय में एक पठार है गारो खासी जयंतिया। तीन पठार हैं सीरीज से, तीन पहाड़ियां हैं गारो खासी जयंतिया। इनकी खासी पहाड़ियों में कई सारे झरने हैं, कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। सबसे पहले आपको याद रखना है मेघालय के अंदर लांग सियोंग झरना, वो किंची नदी के ऊपर है मेघालय में, लांग सियांग झरना किंची नदी। दूसरा याद रखना है लोहका लिकाई झरना, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है लोहका लिकाई झरना खासी की पहाड़ियों में है ये, ये भी किंची नदी के ऊपर ही है लोहका लिकाई झरना।
तीसरा झरना मेघालय में याद रखना है आपको लोह सबंगी झरना, खासी की पहाड़ियों में ये भी लोकेटेड है। और चौथा है किमरेन झरना, ये चेरापूंजी के पास में लोकेटेड है। चेरापूंजी जहां पर विश्व की सबसे अधिक वर्षा होती है। तो मेघालय के झरने एग्जाम में आजकल पूछे जाने लगे हैं, याद रखिएगा कौन कौन से हैं। लॉन्ग सियोंग झरना किंसी नदी पर है, लोहका लिकाई झरना खासी की पहाड़ियों में किंसी नदी पर है, लोह सबंगी झरना खासी की पहाड़ियों में है और किमरेन झरना चेरापूंजी के पास लोकेटेड है। अब देखिए ये राज्य दो हमारे बचे हैं अभी। ये राज्य है झारखंड। झारखंड जहाँ पर है हमारा कौन सा पठार है, उस पठार का नाम मुझे बताइएगा जहाँ पर बहुत ही मिनरल्स पाए जाते हैं, झारखंड वाले एरिया में है वो। तो उसी क्षेत्र में है सबसे पहले हुंडरू झरना। हुंडरू झरना जो है वो स्वर्ण रेखा नदी पर है। हुंडरू झरना बहुत इंपॉर्टेंट है। हुंडरू झरना स्वर्ण रेखा नदी पर है। स्वर्ण रेखा महानदी की सहायक नदी है। दूसरा झरना आपको झारखंड में याद रखना है लोड झरना, बुद्धा नदी पर है। तो झारखंड में दो झरने आपको याद रखने हैं, हुंडरू झरना स्वर्ण रेखा नदी पर है और लोड झरना बुद्धा नदी पर है। बात करेंगे हम छत्तीसगढ़ की। छत्तीसगढ़ में आपको याद रखना है तीर्थगढ़ झरना जो कागरा नदी पर है। छत्तीसगढ़ में कौन सा झरना है? तीर्थगढ़ झरना, कागरा नदी, छत्तीसगढ़। और दूसरा मोस्ट इंपोर्टेंट, इस वीडियो का भी सबसे इंपॉर्टेंट झरना मैं आपको बताऊंगा, वो है जो पूछा जा रहा है आजकल, चित्रकूट झरना। चित्रकूट झरना इंद्रावती नदी पर है। इंद्रावती नदी जो है वो कुछ इस क्षेत्र में, बस्तर के पठार वाले क्षेत्र में बहती है। कृष्णा की सहायक नदी है इंद्रावती नदी, उसी नदी पर है चित्रकूट झरना। इंद्रावती को जो है बस्तर की लाइफलाइन भी कहा जाता है। बस्तर का पठार कुछ यहाँ पे है और इस चित्रकूट झरने को भारत का नियाग्रा फॉल कहा जाता है। देखिए भारत का नियाग्रा फॉल कहा जाता है चित्रकूट झरने को, जो इंद्रावती नदी पे है। और दक्षिण भारत का नियाग्रा फॉल किसको कहा जाता है? तो दक्षिण भारत का नियाग्रा फॉल कहा जाता है होंगेनेकल झरने को, जो कि कावेरी नदी पर है। भारत का सबसे ऊंचा झरना जो है उस झरने का नाम है कुंचिकल झरना, जो कि बराही नदी पर कर्नाटक में लोकेटेड है। भारत का सबसे चौड़ा झरना जो है उस झरने का नाम है जोग जलप्रपात, जो कि शरावती नदी पर कर्नाटक में लोकेटेड है। आई होप आपको ये वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक कर सकते हैं। मिलते हैं ऐसी ही किसी दूसरी वीडियो में। वीडियो में अब तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।